हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू फूर्ट्स फिटनेस आजे आपड़े बनावीश्यु रवाना ढोकड़ा तो कोई पन जातनी आथानी जन्जट वगर आजे आपड़े आ ढोकड़ा 10 ती 15 मिनिट मा बनावीने तैयार करीश्यु तो घरे कोई अचानक महमा नावे कि पची ढोकड़ा खावानू मन थाई तो तमे आ ढोकड़ा बनावी शको छो डोकड़ानू स्वाच चोगण वदार्ती स्पेशल ग्रीन चटनी पन बनावी श्यु तो चालू बनाव गिये एकदम पोचा अने जालीदार रवाना ढोकड़ माटे अहिया में एक कप जीनो रवोली दो छे जो गर्मा सूजी होई तो सूजी ने मिक्षर जार्मा क्रश करी आरे इतनो जीनो रवो बनावी लेजो आ डोकड़ानू टेक्षर जीना रवाथी एक दम सरस आवे छे तो एक कप आपड़े एक मिक्सिंग बोलमा रवो लई जाते तमें जीनो रवोलो छो एना करता अड़दू तमारे दही लेवानू छे दही अहिया तमें सैज खाटू लेसो तो डोकड़ा एक दम सरस लाक से अड़दो कप दही नी साथे आपड़े एक कप जीनो पाणी उमेरवानू छे तो टोटल एहिया तमें घरमा रहेली सारी रिते मिक्स करी दिदू हव्यामा अपड़े बाकी नू पाणी उमेरी देयाशू अने 32 वस्तुने सारी रिते मिक्स करी लेशू तो अहिया आपड़े आ ढोकड़ाने एकदम सरस बनावा माटे बैटर पतलू ना थी जै एनू खास्तियान डाखफानू छे बैटर तमा अपड़े ढ़ाकी 10-15 मिनिट माटे रेस्ट आपी देशू जो समय होई तो अड़दा थी एक कल्लाक सुधी पन रवो तमे आरीते पलाड़ी शको छो पन इंस्टेंट बनावा होई तो 10-15 मिनिट माँ पन आटोकड़ा सरस बनी जाई छे तो हवे आपड़ू बैटर रेस् स्टीमर नी पलेट ने आरीते तेल्थी सारी रीते ग्रिस करी देशू आ प्रोसेस अपड़े पलाज करी लेवानी तो स्टीमर सरस तेल्थी ग्रिस थाई गई छे आने हवे इन्या 15 मिनिट पची तमे जोई शको छ अपड़ो रवो एक दम सारी रीते फुली गई ओ छे आन तमारे वधू पड़तु घट पण ने अने एकदम पतलू पण ने ए रीतनू राखवानू तो पाणियो मेरी में बद्दू सारी रीते मिक्स करी दितू छे हवे आपड़े टोकडानो स्वाद सोगन वत्यारवा माटे एक टेबल स्पून जेटला आदू अने मर्चानी पे वड़ारे एनन माटे एक टिबल स्पून जेटलू तेल उमेरी देशो कोई पन ढोकडा तमे बनावो एमा तमारे बैटर मा थोड़ू तेल उमेरवानू जे नाथी ढोकडा ठंडा थाया पच्छी पन बिल्कुल कोरा नहीं पड़े औने एक दम सरस साफ्ट रहे से हावे ब पत्तीज वस्तुने सारे रेते मिक्स करी लेशो तो आपड़े जेब बैटर तैयार करियू एटला बैटर थी स्टीमर नी बै थाड़ी जेटला डुकडा तैयार थाई छे अत्वा तमें किटला जड़ा के पतला डुकडा तैयार करो छो एना पर पन डिपैंड करे छे तो सरस मिक्स थाई जाई एटले तेल थी ग्रीस करेली प्लेट मा अपड़े अड़दू बैटर ट्रांस्पर करी देशो तो आ डुकडा अपड़े इदड़ा करत्ता सेज थिक एटले के सेज जाड़ा एवा बनावीशो तो रित्ते तमें जोव में सरस बैटर ने प्लेट मा फेलावी दिदू हवे एकदम टेस्टी ढोकडा तैयार करवा माटे उपर्थी थोडो अतकच्रा वाटेलो मरीनो भुको उमेरीशो आर इतनो मरीनो भुको आडोकडामा बुवच टेस्टी लागे छे साथे आपड़े थोडू एकदम बिल्कुल थोडू एवू लाल प्रिंकल करीशो औने ज्यारे स्टीमर नी थाले तैयार करो त्यारेश तमारे पाणी ने गरम करवा मुकी देवानू स्टीमर मा पाणी गरम थाई 25 ढोकडानी प्लेट राखवानी औने पच्छी अना पर ढाकन लगावी हाई मीडियम गयस नी फ्लेम पर आपड़ा ढोकड बिल्कुल टुत्पिक पर चौटता न थी मतला पोफेक्ट एवा स्टीम थाई गया छे तो आपलेट ने काडी बिल्कुल आज रिते टोकडानी बीजी पलेट ने तैयार करी लेशो औने आ डोकडाने अपड़े थोड़ा ठंडा थवा देशो टोकडा ठंडा था एत्तिया बाइंडिंग आपपा माटे एक टिबल्सपुन जेटली दाली यानी दालू में रेशो दाली यानी दालनी जग्या है तमे यह शिंगदाना पन लही शको छो अड़दी चमची जेटलू जीरू स्वात्र माणे मीठू अने एक टिबल्सपुन जेटली खांडू में रेशो સાથે આપણે આમાં એક મીડ્યમ સાઈસ્ના લિંબુનો રસ ઉમેરીશ્યું સાથે ખાવાની મજે આવે એવી ચટની બની ગઈ છે માટે નો વખાર તયાર કર્યો છે અડુદો વખાર આપડા રિતે પલેટ માઉં મારી એક દમ સારી રિતે બતી બાજુ ફેલાવી દેશુ અને ઉપરથી લિલા ધાણા સપરીંકલ કરી દેશુ તો મે જોઈ શકો છો આપણા ડોકળા બુવત સારએવા બનીને તયાર થઈ ગયા છે તો હવે આ ડોકળા ને કટ કરીલેશુ તો ડોકળા તમે સક્વએર શેપમાં ડાઇમંડ શેપમાં કે પછી તીકોણ શે તો તો તોમે જોઈ શકોચો બોવત સરસ ડોકળા માં જાળી પડીછે અને એકદમ સરસ પોચા રૂજેવા આ ડોકળા ફરી મળીસુ એક નવીડા સે પીશાથે તેયાં સુધી તેયાં સુધી તેયાં સુધી તેંચ્સ ફોચીંંગ